दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को ITC Ltd और IGL यानी कि इंद्रप्रस्था गैस लिमिटेड के साथ में टोटल में आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले शेयर की। तो कंपनी का नाम है Manorama industries limited. Manorama industries का जो शेयर प्राइस है वो टू थाउजेंड रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी स्टॉक्स हो, आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे पांच पांच स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड क्योंकि ये एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है तो अभी तक कंपनी ने stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही अनाउंसमेंट आता है मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Goa carbon limited. Goa carbon का जो शेयर प्राइस है वो सिक्स हंड्रेड एंड सिक्स रुपीज के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको दस रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है PCBL limited. PCBL का जो शेयर प्राइस है वो टू हंड्रेड एंड सेवेंटी फाइव rupees के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का, यानी कि हर एक शेयर के ऊपर में आपको साढ़े पांच रुपए यानी कि पांच रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको भी देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी की। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Rama steel tubes limited. Rama steel tubes का जो शेयर प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ थर्टी नाइन रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो stock Bonus को लेकर के रहने वाला है। अब अगर कंपनी चौबीस जनवरी को वन इस टू वन या फिर टू इस टू वन के रेशियो से stock Bonus अनाउंस करती है तो डेफिनेटली इस स्टॉक के अंदर में हम लोगों को एक काफी ज्यादा शानदार रैली देखने को मिल सकती है। एंड क्योंकि रामा स्टील ट्यूब्स का शेयर प्राइस भी काफी ज्यादा कम है तो काफी ज्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स जो है इसकी तरफ में अट्रैक्ट होंगे एंड इस वजह से हमें अपर सर्किट्स भी लगते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो जरूर से रामा स्टील ट्यूब्स के शेयर को आपकी नजरों के अंदर में बना के रखिएगा, आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है फीएम इंडस्ट्रीज लिमिटेड। फीएम इंडस्ट्रीज का जो शेयर प्राइस है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीस के ऊपर में चल रहा है एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock Bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको एक शेयर का ही Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो दो शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स होंगे आपको उतने ही स्टॉक्स का Bonus दिया जाएगा।
आपके सब के सब शेयर्स यहाँ पे डबल हो जाएंगे। एंड स्टॉक बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है ITC Ltd. ITC Ltd का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड आईटीसी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जनवरी को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब आपको इन दोनों चीजों के ऊपर में नजर बना के रखनी है। अगर कंपनी ने अपनी डिविडेंड हिस्ट्री यानी कि पास्ट में अपने इन्वेस्टर्स को जितना भी डिविडेंड दिया है उसके अकॉर्डिंगली एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस कर दिया और साथ ही साथ में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एक हल्की बहुत भी ग्रोथ यहाँ पे रिपोर्ट कर दी ना, तो डेफिनेटली आईटीसी के शेयर के अंदर में हम लोगों को एक काफी ज्यादा शानदार तेजी देखने को मिल सकती है। ऑलरेडी चार्ट्स के ऊपर में आईटीसी का शेयर काफी ज्यादा बुलिश है, तो एक अच्छा डिविडेंड अनाउंसमेंट और एक डिसेंट क्वार्टर थ्री रिजल्ट्स यहाँ पे हमें चार्ट्स के ऊपर में एक ब्रेकआउट दे सकता है, जिसकी वजह से आईटीसी के शेयर में हम लोग एक रैली एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो उनतीस जनवरी तक बोर्ड मीटिंग तक के लिए ITC Ltd के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है IGL यानी कि इंद्रप्रस्था गैस लिमिटेड। IGL का जो शेयर प्राइस है वो फोर हंड्रेड थर्टी फाइव रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड IGL की तरफ से काफी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड चॉइस ब्रोकिंग के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वो हैं सुमित बगड़िया। अब सुमित बगड़िया ने जो है IGL के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस यहाँ पे दिया गया है वो फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीस का दिया है और साथ ही साथ में दूसरा टारगेट दिया है फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव रुपीस का। तो चार सौ पैंतीस रुपए से लेकर के चार सौ पैंतालीस और फिर चार सौ पचपन रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट करके चल रहा है IGL के शेयर के अंदर में। साथ ही साथ में इन्होंने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि फोर हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीस का रहेगा। तो चार सौ इक्कीस रुपए का स्टॉप लॉस देते हुए एक प्रॉपर ब्रोकरेज कॉल यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग ने शेयर करी है IGL यानी कि इंद्रप्रस्था गैस लिमिटेड के शेयर के ऊपर में। अब IGL काफी जानी मानी कंपनी है एंड डेफिनेटली काफी स्ट्रॉन्ग कंपनी भी है एंड ये जो टारगेट है दो तीन दिन के हिसाब से दिया गया है एंड इस वीक के अंदर अंदर काफी हाई पॉसिबिलिटीज रहेंगी ये टारगेट आपको अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए, तो जरूर से IGL के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। बाकी इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट्स का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.